अगर नियत साफ हो तो घर पर आग भी लग जाए भगवान बारिश पर साथेते लेकिन अगर नियत खराब तो बारिश में भी खड़े इनसान पर भगवान विजली किरातेते आज मैं तुम दोनों के सामने खड़ा होकर तुम दोनों को चुनोची देता हूँ कि मर्द के बच्चे हो तो अपने आपको उससे बचा के दिखा दो इनसान भगवी कुछ में करने हैं लेकिन अपने नसीब से नहीं पर सका नाठेट किसी नहीं से वलिदान को दो वो दूबानी था जिन्दा है ये आदमी इस किले से बाहर हर्गिस नहीं जाना चाहिए आरारार फिल्म के बाद जूनियर एंटियार की अब एक और अगली फिल्म के अनाउंसमेंट हो चुकी है जिसके लिए लोगों में काफी समय से एकसाइटमेंट काफी जादा बनी हुई है और बीच बीच में मेकर्स के तरफ से फिल्म का एक एक करके पोस्टर भी रिविल किया जा रहा है जिसमें फिल्म के करेक्टर्स के लुक को काफी अच्छे तरिके से दिख्या जा रहा है और इसी कि साथ साथ मेकर्स के तरफ से फिल्म की रिलीज डेट की भी राउसमेंट कर दी गई है हम बात कर रहे हैं जूनियर एंटियार की मूस्ट अबिटेट विम देवराखी इस फिल्म के राउस्मेंट काफिस में पहले हो गई थी और फिल्म की शूटिंग का अब काफी काम पूरा भी हो चुका है अभी कुछी दिन पहले फिल्म के नए पोस्टर स्रीज के गए थे जिसमें फिल्म के और भी कई बड़े स्टार को रिवील किया गया है और फिल्म में हमें साउथ और बॉल्यूड के कई बड़े बड़े कलाकार देखने को मिल रहे हैं फिल्म में हमें लीड रोल में तो जूनियर एंटियार ही देखने को मिलेंगे इन दोनों के साथ साथ फिल्म में हमें हिरोईन की रोल में चानवी कपूर देखने को मिलेंगी और इन सभी के साथ फिल्म में हमें प्रकाश राज भी एक एहम रोल में देखने को मिलेंगी वहीं बात करें फिल्म के डिरेक्टर की तो इस फिल्म को साउथ के जाने माने डिरेक्टरों में से एक कुरातला शिबा के डिरेक्शन ने बना जाना है जूनियर एंटियार की इस फिल्म को लेकर लोगों में काफ़ी एकसाइटमेंट बनी हुई है आने वाले समय में हमें बहुत ही जल फिल्म का कोई टीजर देखने को मिल जाएगा जिसके बाद फिल्म को लेकर कई सारी बड़ी अपडेट्स मिल जाएगी जैसा कि फिल्म में हमें क्या स्टोरी देखने को मिलने वाली है और फिल्म में हमें एक्शन किस लेबल का देखने को कर रहे हैं बस कुछ महीना और उसके बाद जूनियर एंटियर की एक बार फिर से बॉक्स ऑफिस पर तबही मचाने के लिए को और फिल्म आने वाली है और आपको बताते हैं इस फिल्म का बजट भी काफी बड़ा है देवरा फिल्म का बजट 300 करोड के आसपास का है अब आके देखने को मिलेगा और फिल्म के स्टोरी आखर क्या हो सकती है इसी के साथ दोस्तों आज की वीडियो खत्म होती है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक करे गुड़ बाई खयाल रखे अपना